हालो फ्रेंड जैम आतादी फ्रेंड आज हम देखे न्यूबर्ण बेबी से लेके एक साल के बच्चे के लिए बेबी सैट बनाना सिखेंगे इसमें हम स्वेटर भी और इसके पजामा पैंट और टोपी और सॉक्स यह सारे बनाना मैं बताऊंगे आपको स्टैप आई अब मैं इसका फ्रन्ड पार दिखाते हूं और अब इसके बॉडर में मैंने देखें नहां पे िञाभे फिफ्टी एट फंदे डाले हैं बॉडर में थे फिफिप्टी एट फंदे दुफंदे सीधे दो पूर्टे का हमने बॉडर बना लिया है यह 14 से लाहिया हमने इस ब तो थोड़ा सा बॉर्डर में पहले एक स्लाई आपको बना के दिखा देती हूं कैसे बनाई है पहला फंद हमने स्लिप करा आगे के दो फंदे हमने उल्टे बनाए दो सीधे दो उल्टे 58 फंदे में इसमें टोटल डाले हैं बॉर्डर में इसके बाद हम फंदे उल्टी स्लाई उस पे हम बॉर्डर बनाएंगे और 76 फंदे इसके टोटल कर देंगे तो 58 ही हमने बॉर्डर में डाले हैं अगर आपका हाथ ज्यादा टाइट है तो आप 62-63 फंदे डाल सकते हैं बॉर्डर में अगर ऐसे नॉर्मल है ना ज्यादा लूज है ना ज्यादा है तो आपे 58 फंदे ही डाले जिए और उपर हमने 76 फंदे कर देने है इसमें तो यह पूरी स्लाई में ऐसे बना लेती हूं दो फंदे सीधे दो उल्टे इसके बाद फिर उल्टी स्लाई पे दिखाती मोट को अब ए देखिए पूरी स्लाई हमने बना ली अब हम उल्टी फ लाई पर आगे तो यहां से हम फंदे बढ़ाएंगे यहां पर 76 फंदे कर देंगे तो पूरी सलाई हम उल्टी ही बनाएंगे पर यहां पर फंदे बढ़ाते जाएंगे एक फंदे बढ़ाया और फंदे आप कॉंट करते जाएंगे और फंदे बढ़ाते भी जाएंगे तो इ तो टोटल 76 फंदे हम यहां पर कर देंगे तो यह मैं पूरी स्लाई ऐसे ही बना लेती हूँ फंदे भी बढ़ा लेती हूँ और यह 76 टोटल कर लेती हूँ अब देखे फ्रेंड यह हमारे 76 फंदे होगे अब इसके बाद हम यहां से यहां तक के प्लेन बनाएंगे हमने एक कॉण्ट करेंगे ऐसे तो यह पूरी स्लाई हमें सीधी बनाइंगे एक सीधी reconnect एक उल्टी एक सीधी üक उल्टी दस स्नायां बना लेती हूं। उसके बाद हमcking चाफे je ड़ूंद लेटीट करेंगे तो यहीं दस स्नायां बनाने जॉएंट करेंगे और दो लाइया वाइट की बनाएंगे एक सीधी और एक फोस्ते कुलेट के दो स्लाइया बनाने के बाद मैं आपको है डीजाइन डालना बताऊंगी बहुत वाइजी है एक पंदे बाला डिजाइन लेई previously बना लेते हूं फले बाइट कलर की दो white की और दो blue की बनानी है फिर हमने एडिजाइन बना है अब देखें फ्रेंड एक फिर भाइट का एक फिर विलू का पूरी सलाई हम लास्ता कैसे ही बना देंगे एक एक बंदा पूरी सलाई में बना लेते हूं फिर मैं उल्टी सलाई दिखाते हूं आपको एक पूरी सलाई देखिए लगा ली मैंने एक फंदा ये वाइट एक ब्लू अब उल्टी सलाई पर आगे हम तो जो फंदा हमारा वाइट है उसको हम ब्लू कर देंगे और जो ब्लू है उसको हम ब्लू कर देंगे तो ये ब्लू है इसको हम ब्लू करेंगे और ये वाइट है लास तक पूरी सलाई हम ऐसे ही बना देंगे उल्टा कलर इसके बाद दो सलाई फिर हम ब्लू की बनाएंगे फिर दो वाइट की और चार सलाई हम फिर ब्लू की इतना आप बना लीजे फिर मैं आपको एक टैडिकर डिजाइन बनाना बताऊंगे अब देखिए फ्रेंड अब हमें डिजाइन बनाना सीखेंगे छोटा टेडी तो यह जो डिजाइन बनेगा यह 19-19 के मल्टिपल से बनेगा 19 फंदे फिर 19 फिर 19 फिर 19 फिर 19 तो पहली स्लाइड देखे कैसे बनाएंगे हम यह दो ही टेडी मैं आपको बना के दिखाऊंगी सुरूब आले और बाकी फिर मैं अपने आप बना देखे क्योंकि जाब पूरा बना के दिखाऊंगी तो लंबी हो जाएगी वीडियो तो देखे तीन फंदे हम बल्यू के बना देंगे और चार फंदे हम बाइट के एक दो चार बाइट अब पांच हम यहां पे बल्यू बनाएंगे एक दो तीन चार पांच और फिर चार वाइट एक, दो, तीन, चार और फिर तीन हम ब्लू के बनाएंगे तो यहां तक हमारा एक डिजाइन कम्प्लीट होता है देखे, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आर, नौ, देस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा, पंदरा, सोला, सतरा, अठारा, उननेस अब यही डिजाइन हमने बार बार रिपेट करना है तो सेंटर में हमारे यहां पे छे फंदे ब्लू के आ जाएंगे तीन इस साइड के टेड़ी के, तीन इस साइड के अब फिर से चार फंदे हमारे वाइट तीन, चार फिर पांच फंदे हमारे यह टेड़ी के बीच वाले पांच फंदे हैं साइड में चार-चार है तीन, चार, पांच अब फिर चार फंदे हमारे वाइट दो, तीन, चार अगर फ्रेंड याद ना रहे तो लिखके रख लिजिए गए अब 6 फंदे हमारे ब्लिव पांच, 6 यह जो बॉर्डर बनाया है मैंने यह 12 नमबर की सलाईयों पर बनाया है अब हम 10 नमबर की सलाई पर इसको बना रहे आगे छे होगे, आप देखे चार फंदे, वाइट के एक सलाई में पूरी आपको बना के दिखा रही हूँ है पहली और फिर आगे मैं सिर्फ दो ही बनाऊंगी पांच, फिर चार दो, तीन, चार देखे अब 6 फंदे हमारे ब्लिव दो, तीन, चार, पांच, छे अब अगला टैड़े देखे एक, दो, तीन, चार एक, दो, तीन, चार, पांच एक, दो, तीन, चार और लास्ट में फिर हमारे तीन फंदे ब्लिव की तीन ही हमारे देखे सुरू में है और तीन ही हमारे लास्ट में अब उल्टी स्लाई देखे अब हमने दो फंदे यहां पे ब्लिव के बना देने हैं एक, और एक, दो हमारे ब्लिव होगे एक हमारा यह वाइट आ जाएगा एक हमारा वाइट अब आगे हमारे दो एक, अब तीन फंदे हमारे यहां पे ब्लिव आएंगे तीन ब्लिव के फिर दो हमारे वाइट आएगे एक, दो वाइट फिर तीन ब्लिव एक, दो तीन ब्लिव ऐसे फिर एक हमारा वाइट आएगा और तीन फिर हमारे ब्लिव आएंगे तीन हमारे ब्लू आएंगे यहां पर दो हमारे वाइट आने थे यह हमारा यह दिखिए ऐसे यह बीच वाले हैं इसके इस साइड भी दो वाइट इस साइड भी दो वाइट तीन फिर एक अब देखिए एक दो तीन हमारे ब्लू आ जाएंगे देखिए दो एक तीन फिर दो फिर तीन फिर एक और फिर तीन हमारे यह चार फंदे हमारे सेंटर के यहां पर यह देखिए ऐसे यहां तक हमारे डिजाइन कंप्लेट होता है दो हमारे इस साइड के हैं और दो इस साइड के हैं अब फिर से देखिए एक दो यह आगे एक हमारा वाइट तीन हमारे ब्लू आगे दो हमारे फिर वाइट आगे तीन फिर हमारे ब्लू आजाएंगे दो फिर हमारे वाइट आएंगे तीन फिर हमारे ब्लू आएंगे और एक फिर यहां पर हमारा वाइट आएगा अब फिर से चार फंदे हमारे सेंटर के अब पूरिश लाइया पैसे बनाते जाएए एक तीन दो तीन दो तीन और एक और चार फंदे फिर हमारे अब यहां से बाद एक टैड़ी बचा तो इसको मैं बना लेते हूँ फिर सीधी स्लाइब दिखाते हूँ अब तीसरी स्लाइब देखे फ्रेंड अब दो फंदे हमारे ब्लू हो जाएंगे एक हमारे वाइट फिर तीन हमारे ब्लू तीन हमारे वाइट दो तीन हमारे वाइट एक हमारा ब्लू बचेगा और तीन हमारे वाइट फिर तीन ब्लू एक हमारे वाइट और यहां तपके देखें दो एक तीन तीन एक तीन एक तीन एक दो अब ऐसे ही आपे पूरा बना लिजिए तो अगला टेड़ी हमारे स्टार्ट हो गया तो मैं उल्टी स्लाई दिखाते हूं अब आपको अब फ्रेंट तीन स्लाई हमारी कंप्लेट होगे अब चौत्री स्लाई देखिए अब देखिए दो दो हमारे यहां पे ब्लू बनेंगे दो एक दो और बीच के अब नौ फंदे हमारे वाइट बनेंगे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ और नौ दो हमारे यह ग्लू एक हमारा वाइट वर बीच के चार फंदे हमारे एक वाइट यह अगला टैडी सुरू हो गया यहां पे सिर्फ हमने यहां तक बनाना है देखिए दो एक दो फिर नौ फिर दो एक दो तो पूरी सलाई ऐसे बना लेजिए अब पांच वी सलाई देखिए फ्रेंट यहां पे हमने तीन फंदे अब लियू कर देने आए दो तीन और बीच के तेरा फंदे हम बाइट बनाएंगे दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस ग्यारा बारा तेरा तेरा फंदे हमने बाइट बना लिए अब एक दो तीन अब ऐसे ही हमने पूरा बना देना है तीन तेरा और फिर तीन एक दो तीन आगे के तेरा फंदे फिर हम बाइट कर देंगे और फिर लास्ट के तीन तो यह पूरी स्लाई में पांच भी बना लेती हूं छटी फिर दिखाते हैं अब देखिए छटी स्लाई अब चार फंदे हम यहां पे बिल्यू के कर देंगे दो तीन चार और बीच के ग्यारा फंदे वाइट बनाएंगे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा अब देखिए अब चार फंदे हमारे इस साइड के चार उस साइड के तो आठ फंदे हम बीच में दो तीन चार पांच छे साथ आठ हम बल्यू के फिर गयारा हम वाइट के तो ऐसे हमने एक पूरी सलाइ बना देनी है अब सातवी सलाइड देखिए अब पांच फंदे हम यहां पे बल्यू कर देंगे उस betOO चार ऍस और बीच के नौ फंदे हम वाइट एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ और यह नौ और बीच के दस फंदे अब हम ब्लू करेंगे दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ और यह दस अब बीच के यह वाइट कर देंगे नौ फंदे तो ऐसे यह बना लिजिए नौ नौ फंदे हम वाइट रखेंगे और बीच में यह वाले दस दस हो जाएंगे फिर मैं आपको आठमी स्लाई दिखाते हूं अब आठमी स्लाई दिखेंगे फ्रेंड अब दो फंदे हम ब्लू के बनाएंगे यहां पे दो ब्लू दो हमारे वाइट आएंगे दो ब्लू दो ब्लू दो ब्लू और एक फिर ब्लू और बीच के नौ फंदे हमारे फिर वाइट यह आएंगे पांच छे, साथ, आठ, नौ नौ फंदे हमारे आगे अब एक हमारे ब्लू आगया दो हमारे वाइट आएंगे दो हमारे ब्लू दो इस साइड के और दो इस साइड के ब्लू अब सेम हम ऐसे ही दो हमारे वाइट एक ब्लू और सेंटर के नौ फंदे हमारे वाइट तो पूरी स्लाइए आप ऐसे बना लेजे अब नौमी स्लाइड देखे फ्रेंड अब पहला फंदा हमारे यहां पर वाइट यह ब्लू आएगा और बीच के सत्रा फंदे अब हमने वाइट बना देने हैं एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा, पंदरा, तोला, सत्रा और एक अब अगले टेडी का और बीच के सत्रा फंदे फिर हमारे वाइट और दो, ब्लू, सत्रा वाइट तो पूरी स्लाई ऐसे बना लेजें अब दसमी स्लाई देखे फ्रेंड अब यहां पर एक हमारा ब्लू आजाएगा, एक हमारा ब्लू आएगा फिर दो हमारे उगल्यू आएंगे और बीच के ग्यारा फंदे हमारे वाइट आएंगे चार पाँच छे, साथ, आठ, नौ दस और ग्यारा अब देखें इसके बाद दो हमारे ये बिल्यू आएंगे एक हमारे वाइट आएगा और ये दो हमारे बिल्यू ही रहेंगे सेंटर के और जब अगला टैडी लगेगा अब एक हमारे वाइट दो हमारे बिल्यू और बीच के 11 फंदे हमारे बाइट तो पूरी सलाई अब ऐसे ही बना रिजे दिए एक ब्लू, एक बाइट, दो ब्लू और 11 फिर बाइट दस सलाई हमारी पूरी कमप्लेट हो गई है अब यह जो गैरमी सलाई है पूरी सेम टू सेम ऐसी ही बनेंगे जैसी हमने बना रखी है एक, एक, दो, फिर यह गैरा तो गैरमी सलाई सेम ऐने ऐसे ही बनाने है देखे एक बाइट, एक ब्लू, एक बाइट, दो फिर ब्लू और बीच के 11 फंदे हमारे बाइट दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा दो फिर मारे ब्लू, एक बाइट और बीच के दो ब्लू तो यह पूरी सलाई में बना लेते हूं फिर बारमी सलाई बताते हैं 11 सलाई हैं कम्प्लीट होगी फ्रेंड अब बारमी सलाई देखे, उल्टी सलाई पे हम तो अब देखे, दो फंदे हमारे यहां पे ब्लू हो जाएंगे धागा इस साइड को क्रोस करेंगे यहां तक हमारे डिजाइन कम्प्लीट होता है अब फिर से हमने दो ब्लू, पांच वाइट, चार, पांच, पांच ब्लू, फिर से पांच वाइट और दो ग्लू, तो दो टैडी हमारे यहां पे कम्प्लीट होता है दो, पांच, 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 फिर चार, यहां से आगे फिर दोवारा से हमारा अगला टैडी लग गया यहां तक हमारे यह टैडी है, एक, दो, पांच, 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 दो तो यंग पूरी स्लाई बना लिजए फिर तेर मीसLाई दिखाते हूँ अब देखिए तेर मीसलाई तो अब तीन फंदे हमारे यहां पर blue बनेंगे दो तेन फंदे हमने blue बना दिए तीन हम bite बनाएगे दो तीन अब एक हम ब्लू बनाएंगे और पांच हमने यह जो हमारे ब्लू है इनको हम बाइट कर देंगे और फिर एक हमारे ब्लू आजाएगा फिर तीन हमारे बाइट आएंगे और तीन फंदे हमारे ब्लू आएंगे तीन तीन एक पांच एक तीन तीन अगला टैडिफे स्टार्ट होगा तो एक दो तीन हमने यह ब्लू बना दिये अब तीन हमारे वाइट और यह हमारा ब्लू आएगा यह हम white कर देंगे यह हमारा blue तो पूरी slide में बना लेती हूँ फिर चौदमी slide दिखाते हूँ अब चौदमी slide देखे फैंड अब यहां पे 6 फंदे हमारे blue हो जाएंगे 5, 6 6 blue हो गए 3 हमारे white 1, 2, 3 हमारे white 1 हमारा blue 3 हमारे white और 12 हमारे अब यहां पे blue होनेगे 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 6 हमारे इस साइड के और 6 हमारे इस साइड के तो यह देखे 6, फिर 3, फिर 1, फिर 3, फिर 6 तो अब हमने ऐसे ही बना देना है आगे वाला भी 2, 3, एक हमारा blue 3 हमारे white 3 हमारे white और आगे के फिर 6 blue तो यह बना लिजिए फिर मैं पंदरवी स्लाइदी दिखा देना अब पंदरवी स्लाइदी देखे फ्रेंड आधा टेड़ी हमारा बन गया अब गला बनेगा तो अब पांच फंदे हमारे blue बनेगे आपे तीन अब फिर से तीन हमारे white और दस पंदे हमारे सेंटर के चार पांच चे शाथ आठ नो दस दस पंदे होगे अब तीन हमारे white तीन हमारे blue फिर तीन हमारे white और दस पंदे हमारे यह blue के तो यह देखे यह बना लीजिए फिर 16 लाई दिखा अब 16 लाई देखे फ्रेंड उल्टी स्लाई तो फिर से हमने पांच फंदे तो blue के बना देने हैं पांच blue और बीच के नौ फंदे हम अब white बनाएंगे चार पांच छे आट नौ चार पांच छे आट नौ और बीच के दस फंदे हम ऐसे बना देंगे ब्लीव हुई बस इतना सा ही आए पांच नौ और फिर पांच पांच दोनों साइड और नौ उननीस फंदे होगे और इस साइड के फिर अलग टैडी तो इस पूरी सलाई बना लेजिए फिर सतारमी सलाई देखें अब सतारमी सलाई देखें फ्रैंड यह पांच फंदे तो हम हम ब्लू यह बनाएंगे। आप देखें इन पर हमने धो हमने ब्लू चारि वैट बनाने हैं एक हमने हम ब्ल्यू कर देंगें और बीच के द्फंदे हमेगेह फिर एक यह ब्लू गारिए दो वाइट और पांच फंदे फिर एक दो तीन चार पांच तो यह देखें अब अगले पांच फिर ऐसे ही बनाएंगे दो एक तीन एक दो अब अठार में स्लाइड देखें अब हमने चार फंदे गल्यू के बनाने है तीन चार है कि इक हमारा है भाइट हो गया एक हमारा है बड़िउ हो गया और बीच के साथ संदें हम भाइट मनाएंगे ते चार पांच छे और है साथ साथ फन्द हमने बाइट बंपना लिए अब एक हम ब्लुग बना देंगे बेट भीछ Plई बीच के आठ फन्द हम ब्ल्यू चार पांच छे भीज़ो साथ अब एक हमारे बाइट एक हमारे ब्लू और बीच के साथ फंदे हम बाइट तीन चार तो पूरी सलाई आप ऐसे ही बना लीजिए देखे चार एक एक साथ एक एक और फिर एक आठ फंदे अब दो सलाई आप बचकी इसकी उननिस भी और वीस भी बीस लाई में कंप्लेट हो जाता है तो चार फंदे हम ब्लू ही बनाएंगे दो तीन चार अब अगले देखे तीन फंदे हम वाइट बनाएंगे एक दो तीन तीन वाइट ओ सॉरी फ्रेंड यहां पे एक बना था चार एक और दो हमारे यहां पे ब्लू बनेंगे दो हमारे ब्लू और पांच फंदे अब हमारे वाइट दो हमारे ग्लू एक हमारे वाइट और यह बीच के आठ फंदे चार है दिखेंगे यहां तक हमारे यह टैडी बन गए चार एक दो पांच दो एक चार अब पूरी सलाई आप ऐसे ही बना लिजिए फिर लास सलाई दिखाते हूं अब लास सलाई है फ्रेंट देखें ध्यान से तो चार फंदे हमारे ब्लू बनेंगे और तीन हमारे वाइट एक दो तीन और पांच हमारे ब्लू चार पांच फिर तीन हमारे वाइट दो तीन और चार फिर हमारे बल्यू अब यहां तक हमारे टेड़ी कम्प्लेट हो जाता है देखी चार तीन पांच तीन चार अगले टेड़ी को भी हम ऐसे कम्प्लेट कर देंगे तीन चार तीन हमारे वाइट एक तो तीन और यह पांच वाइट है इनको हम बल्यू कर देंगे एगले टेड़ी कर देगे यहां तक हमारे टिजाइन कम्प्लीट होता है अब यहां के बाद फिर हम यहां के बाद देखे आगे हम चार स्लाइएं फिर हम ब्लू के बनाएंगे फिर यह डिजाइन जो मैंने आपको बताया यह हम फिर यहां पर बनाएंगे और यहां से आगे यह देखे चार स्लाइएं फिर देखे टेडी बनाया फिर चार स्लाइएं चौद्धा 15 16 17 18 बना लिजिए ऐखारा स्मय बनाने के बाद फिर मुंडे की कटिंग करेंगे हम गला भी बनाएंगी और आगे वाले पार्ट पर हम गला भी बनाएंगे तो इतना बना लिजिए पिर दिखाती हो गिए अब देखिए इसकी length complete हो गई है यह देखिए यह मैंने बना लिए चार सलाइया है फिर दो फिर दो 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 और यह चे अब हमने यहां पर मुंडे की cutting भी करनी है दोनों साइड और बीच में हमने बटन पट्टी के लिए फंदे भी रखने है तो देखिए अब कैसे हम divide कि दो चार छे साथ फंदे हमने बीच में बटन पट्टी के लिए रख लिए अब देखिए एक दो तीन चार पांच छे आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा चोड़ा पंदरा सोला शत्रा अठारा अठारा उननेस दीज इस इकिस वाइस तेज चोबिस पच्चेश हबिस सताई 38 39 39 35 32 34 औरे इस में आठ फंदे रख देंगे क्योंकि एक फंदा हमारा एक्स्ट्रा बच गया है तो 34 फंदे हम पहले इस साइड बनाएंगे फिर बीच में 8 फंदों की बटन पट्टी बनाएंगे तो देखे पहले हम यहां से मुंड़े की कटिंग भी करेंगे तो 34 फंदे इसके साथ ही हम count करेंगे तीन फंदे हम बंद करेंगे एक दो तीन ते चार पांच शे साथ आठ नौ दस ड्यारा बारा तेरा चौदा पंदरा सोला सतरा अठारा उन्निस वीस इकिस बाइस तेस चोबिस पचिस चबिस सताई अठाई उनाति तेस एकतिस बतिस तेस चोटिस और ये दो चार छे आठ फंदे हम बटन पट्टी के लिए रखेंगे इसके बाद देखेंगे चोटिस फंदे हमने काउंट कर लेने है दो तीन चार आठ छे साथ आठ आठ नौ दस क्यारा बारा तेरा चोदा पंदरा तीस होगे इकतिस बतिस देटिस देटिस और ये जो आठ फंदे हैं अब हम धागा आगे करेंगे और इनको हम उल्टा उल्टा बनाएंगे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ अब यहीं से हम पल्टेंगे अब एक ही साइड हम बनाएंगे दूसरी हम बाद में बनाएंगे अब यह पूरी स्लाई हम उल्टी बनादेंगे उल्टी स्लाई बनाने के बाद फिर आगे सीधी में फिर दिखाते हूं आपको अब देखें पहले हमने तीन फंदे बंद करेंगे थे अब हम दो फंदे बंद करेंगे यहांपे एक और यह दो तीन दो एक की हम यहां पर कटिंग कर देंगे और पूरी स्लाई लास तक ऐसे ही बना देंगे लास में आख फंदे जो है वो हम उल्टे बनाएंगे बटन पट्टी के लिए अब यहां से हम धागा आगे करेंगे और यह आठ फंदे उल्टे बनाएंगे दो तीन चार पाँच छे साथ और लास का है सीधा आठ अब उल्टी स्लाई पूरी उल्टी और सीधी पर फिर एक फंदा हम यहां पर मुंडे की कटिंग करेंगे अब एक फंदा हम बंद कर देंगे और हमारी मुंडे की कटिंग हो गई है और यह पूरी स्लाई हम यहां तक बना देते हैं यहां पर अभी दो धरियां होई यहां पर पांच धरियां हम बना लेंगे चार धरियां बनाएंगे फिर मैं बटन होल बनाना बताते हूं आपको तो अभी दो धरियां होई, इस स्लाई पे हमारे तीन होगी, चार धरियां मैं बना लेते हूए, अब हमने, यहां से कुछ हुई नहीं करना है, कोई फंडा कम नहीं करना है, तो चार धरियां बना के फिर दिखाती हूँ, अब देखें फ्रेंट 5 दरिया मैंने बना ली एक, दो, तीन, चार, पांच अब उल्टी स्लाइपे हम यहाँ पे बटन होल बना देंगे दो, तीन, चार फंदे बनाए फिर यहाँ पे जाली बनाई और दो का एक कर दिया तो है हमारा बटन होल बना गया अब ऐसे हैं हम थोड़ा सा और बनाएंगे ऐसी पांच धारियां और बना देंगे फिर हम गले की कटिंग करेंगे तो यह मैं बना लेते हूं फिर मैं आपको गला गटाना बताते हूं इहग बना लेते हूंँ पांच दारियां और फिर दिखाते हूं एक बटन होल लोग आप के फिर बनाएंगे और उसके बाद गले की कटिंग करेंगे अब देखे फ्रेंट एक साइड मैंने कम्प्लेट कर लिया है यहां तक हमने बटन होल बनाया इसके बाद हमने फंदे घटाए और उपर तक आधा गला मैंने बना लिया अब मैं इस साइड से आपको बनाना बताते सबसे पहले यह जो आठ फंदे हैं इनके नीचे से भी हम आठ फंदे उठाएंगे तब हमारे यह बराबर आएगा तो देखे आठ फंदे कैसे उठाएंगे यह जो उल्टा-उल्टा है इनको हमने ऐसे उठा लेना एक दो तीन चार पांच छे साथ और एक और उठाएंगे आठ आठ पंदे हमने उठा लिए अब यहां से हमें जोइंट करेंगे धागा दूसरा देखे यहीं से हम इसको उल्टा-उल्टा बनाना स्टार्ट करतेंगे ऐसे और यह धागा हम पीछे की साइड कर देखेंगे एक दो तेन चार पांच छे, साथ, आठ अब धागा पीछे करके यहां से हम थोड़ा से यहां पर गया तो आसे एक फंदा इस उठा लेंगे, और यहां पर दो का एक कर देंगे ऐसे और उस साइड जाके फिर से हमने तीन दो एक की कटिंग करने है जैसे हमने इस साइड करी थी वैसे ही कर देंगे और यहां पर जैसे हमने ग्यारा धरियां बनाई पांच पहले फिर पांचे फिर इसके बाद एक और बनाई है तो गैरा धरियां बनाने तक आप ऐसे ही बना लीजिए जैसे हमने दूसरे साइड बनाई थी यहाँ पर तीन फिर दो फिर एक की कटिंग और इसके बाद फिर मैं आपको गले की घटाई बताते हूं जैसे हमने इसमें उपर बनाई है तो यहाँ तक आप इसको कंप्लेट कर लेजिए अब यह देखिए फ्रेंड यहाँ पर एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ तस ग्यारा धरियां हमने बना ली अब ग्यारा धरियां बनाने के बाद हम गले की कटिंग करेंगे तो देखिए पहले यह जो आठ फंदे हैं इस स्लाई में हमने सीधी स्लाई पर यहाँ पर गले की कटिंग करनी है और इस साइड में हमने उल्टी स्लाई से जब हम यह वाली स्लाई यहाँ से लेके जाएंगे तब हम यह वाली cutting करेंगे बस एक में हम सीधी स्लाई पे एक में हम उल्टी पे तीन करना सेम ही है पांच छे साथ और आठ अब धागा पीछे करेंगे अब देखिए तीन बार हम दो काई करेंगे एक दो तीन तो तीन फंदे हमारे कम होगे फिर हम पूरी स्लाई ऐसे सीधी ब पूरी उल्टी बना के अगली सीधी पर दिखाते हैं अब फिर से देखिए यहां पे तो हमने फिर नहें है आथ फंदे an the शे अब धिर से हमने यहां पर तीन स्लाई दो आक ग्राए हम ने-दीन यहां यहीं तीन स Изप में तेन यहां पर बार हमने दूसरी बार हमने तीन पर पाजका इस तीन फंदे यहां पर घटा दिए पहली वार भी तीन घटा है दूसरी वार भी अब पूरी स्लाई हमें सीधी बना देंगे फिर फिर उल्टी पूरी उल्टी फिर अगली सीधी पर दिखाते हैं अब दीखें अब हमने दो ही फन्दे कम करने हैं दो बार हमने तीन-तीन कर दिये अब हमने दो करने हैENS तो आठ फन्दे हम उल्टे ही बना लेंगे चार, पाँठ, छे, साथ, आठ इस तरह से गला बनाने पर हमें अलग से गला नी बनाना पढ़ता है, देखेए, एक और यह दो अब पूरी सलाईह हमें सीधी बना देंगे और अलटी सलाई फिर पूरी उलटी फिर अगली सलाई पर फिर दिखाते हुं आपको अब देखिए अब हमने यहां पर 18 फंदे मुंडे के लिए रखने आठे तो दो चार छे आठ दस बारा चौदा सोला अठारा और एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ अब दो फंदे हमारे पास बचे तो दो बार हमने यहां पर एक एक फंदा गटाना है पहले आठ दो हमारे लिखा पास आय। फंदे हम बना लेते हैं चार पांच छे साथ आठ अब धागा पीछे कर सब्सक्राथ 5 नभ गटे दाना प्रपा नहीं पर एक जाह ठीक कर सूह जारे, और फिर और बरावर वरन्दे बचेंगे, यह जाम बचेंगे, फिर वैसे ही उपर तक इसक स्लाइब में पूरी उल्टी बना लेती हूं पहले फिर अगली सीधी पर दिखाते हैं अब देखिए अब हम लास्ट वार ही यहां पर एक हंदा गटाएंगे दो तीन चार पाँच छे साथ आठ धागा पीछे दो का एक अब देखिए दो तीन चार पाँच छे साथ आठ नौ 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 यह बच्चों के मुंडों पे हम 16 या 18 फंदे ही छोड़ेंगे अब इसकी लेंध हमने ऐसे ही हमने अब उपर तक इसको बनाते जाना है जितनी लेंध हमारी है इसकी है दूसरे पाट की फिर मैं आपको मुंडे जोड़ना अब इनी फंदों को हम बनात जाएंगे यह वाले 8 फंदे हम उल्टे उल्टे और यह सीदे तो यह मैं इसकी लेंध कम्प्लेट कर लेती हूं फिर दिखाते हूं आपको के फ्रेंड इसकी लेंध मैंने कम्प्लेट कर ली और यह जो धारिया बनी है टोटल 20 है बीस धारिया है अब देखिए अब इसकी नोक भी साइड है तो अब हमने यहां पर हमें नोक चाहिए क्योंकि यह देखिए दोनों मुंडे हमने ऐसे जोड़ने है तो मैं सभी फंदे पहले इस लाई पर उतार लेती हूं ताकि हमारे यहां पर आ जाएगे अब देखिए फ्रेंट हमने इस लाई पर उतार लिया तो यहां पर आ गई नोक अब देखिए अब यह सीधी साइड हमारी दोनों अंदर की साइड है और उल्टी बाहर की तो अब हमने यह फंदे यहां पर बंद करने है अठारा अठारा और आगे जो गले वाले हैं यह आ पिर हमने दो लेने हैं फिर हमने दो का एक कर देना और पीछे वाला इसके उपर से ऐसे उतार दे जाएंगे फिर हमारा फंदे बंद होते जाएंगे पीछे से उतार दिया फिर्फ 18 ही फंदों का हमने बंद करना है और जो 8 फंदे हैं उनको मैं बाद में दिखाते हूं फिर आपको हमने गला कैसे बनाना है अब देखिए यह 8 फंदे हमारे बचगे 4, 4, 8 और यह जो मुंडे वाला फंद है इसको हम यहाँ पे ले लेंगे अब देखिए अब हम गला बनाएंगे तो आदा गला मैंने इस साइड बना लिया है आदा हम इस साइड से बनाएंगे अब यहाँ पे मैं दिखाती हूँ कैसे बनाएंगे पहले इन 8 फंदों को बना लेती हूँ और यह बैक पार्ट की स्लाई पे आगे सबी फंदे अब देखिए अब हम गला बनाएंगे तो पहले हम 7 फंदे बनाएंगे देखिए 2, 3, 4, 5, 6, 7 यह हमारे मुंडे का फंदा है इन 3 का हम एक करेंगे धागा पीछे करेंगे और इस 8 में फंदे के साथ बैक पार्ट का एक फंदा लेंगे और यह तो हमारे मुंडे वाला फंदा है तब हम 3 का एक करेंगे अब यहीं से हम परटेंगे पहला फंदा हमने हमेशा स्लिप करना है बस इसी तरीके से हमने इसको बनाते जाना है देखिए अब फिर से 7 फंदे बनाएंगे 2 3 4 5 6 7 थागा पीछे करेंगे यह फंदा और एक बैक पार्ट का यह बैक पार्ट वाली सिलाई है यह आठ फंदे छोड़के इतने तक हम एक गला ऐसे बनाते जाएंगे यहां पर दो का एक करते जाएंगे फ्रंट पार्ट वाला बटन पट्टी वाला और एक बैक पार्ट वाला दो का एक करते जाएंगे तो हमारा गला साथ में बनता जाएगा एक बार फिर देख लिजिए फिर मैं आपको जोड़ना बताएंगे इसको कैसे फिर हमने दोनों साइड से जोड़ना है 2 3 4 5 6 7 थागा पीछे करेंगे आठमा फंदा और एक दो का एक अब फ्रेंड यहां तक आप इसको ऐसे ही घटाते जाएए दो का एक दो का एक करते जाएए और फिर ए आठ और ए आठ जोड़ना बताऊंगी अब देखे फ्रेंड आठ आठ फंदे बचेगे दोनों साइड तो देखे अब हमने जैसे इसकी नोके देखे इस साइड को है तो इसकी हमने इस साइड को करनी है तो पहले हम तब ही हमारे अच्छे से बंद हो जाएए तो यह वाले जो हैं कि यह हम इस वाली स्लाइब से अतार लेते हैं यह गया है कि यह से अतार लिए अब यह वाले भी हम इसकी नों की साइड को इसकी साइड को करेंगे अब देखिए दोनों की नों का मारी इस साइड को आगे तो इस बात का ध्यान रखना है कि यह हमने उल्टी स्लाई पे ही बंद करना है उल्टी साइड पे यह देखे यह हमारी उल्टी साइड है और इस साइड भी हमारी उल्टी है तो देखे अब हमने यह दो काई करना है एक इस साइड का एक इस साइड का और दो का एक कर दिया फिर अगले वाला दो का एक करेंगे पीछे वाला उपर से उताथ दे जाएंगे इस धागे को साथ में लेके चलेंगे दूसरी साइड से भी मैंने आधा ही फंदे बना दिये थे गले के तभी हमारे बैक साइड को आ जाएंगे देखे इसको ऐसे पीछे वाला हमेशा उतारते चलना है अब यहां से हमें धागा काट देंगे थोड़ा सा ही छोड़ेंगे अब इसके अंदर से यह वाला धागा हम ऐसे निकाल देंगे और इसको टाइट कर देंगे और यहां पे देखे चोटा सा होल बनेगा तो जब हम इसको इन धागों को को इस साइड गाлем ऐसे कराँ कि यहां पर पक्का कर देंगे तो अब मैं आपको गला दिखाती हूं इस तरीके से हमारे बैक साइड पर आ जाएगा और देखिए साथ साथ में हमारे गला बनके कम्प्लेट हो जाता है यहाँ पर आप इसको बटन लगा दीजिए दो बटन लगाईए चाहिए एक लगाईए यह आपके अपनी मच्जी है इसके साथ ही हमारे गले का डिजाइन कम्प्लेट हो जाता है इसके बाद मैं आपको बाजू बाजू के मैंने देखिए यही डिजाइन सेम टू सेम बनाया है यहां पे हमने 38 फंदे डाले हैं फिर उपर हमने बढ़ा लिया है और देखिए 19,19,19 फंदे यहां पे बढ़ाये हैं हमने इस वले डिजाइन पे सिर्फ यहां तक हमने कोई फंदा नहीं बढ़ाया है यहां भी बढ़ाया है यहां भी दो बार यहां बढ़ाया है दो बार फि यहां पर 38 के बाद उल्टी सलाई पर हमने इसको 50 फंदे कर दिये थे और 50 फंदे फिर हमने ऐसे ही बना ली उपर तक और 19 19 काई डिजाइन है तो ऐसे ही आप इसको बना लीजिए और जितना डिजाइन हमने यहां से मुंडे तक बनाया है उतना ही हमने यहां तक बनाया है यहां हमने इसमें छी सलाइया बनाया है यहां मैंने इसमें आठ सलाइया बना दिया फिर तीन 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 वार यहां बंद करा तीन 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 यहां बंद करा पिर सबी फंदों को बंद कर दिया तो इस तरीके से ये फिर हमारा ये बाजू कंपलेट हो जाता है और बाजू देखिए हमारे इसमें बराबर आएगा ऐसे कर लेजे आपे और ऐसे नापके इसको उल्टी सलाई से हमने इसको ऐसे सिल लेना है इस साइड से भी और इस सेम टो सेम आ जाएगा तो इस तरीके से आप इसको सिल लीजिए बना लीजिए बाजू भी और फिर मैं आपको इसकी पैंट पजामा बनाना बताऊंगी नेक्स्ट वीडियो में तो फ्रेंड आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज मेरी चैनल को सब्सक्राइब आपको सिलन की वीडियो सिखनी है तो मैं पजामे में आपको इसकी सिलाई बता देती हूं जोडने है फिर फिर इसको ऐसे सीलते जाहिए पूरे राовंड बले में यहां तक और उसके बाद प्र अधाल पोड़ा से लंगे थेंक्स पर वाचिंग